उम सिरी गनिशा नमदोस्तो एस्ट्रो समधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 नवंबर सनिवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन करक रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आ आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है गहरी रूच्छेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तथा परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रति आस्था रखने के साथ साथ सब का सयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साथिसाथ आज आप बहार की गतिविदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबद तरीके से अपने कार्यों को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्त होगी तथा आये के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होंगे प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रख रखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्तन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा परसनल्टी में बहुत अच्छा स प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्छा अपने व्यक्तिकत कार्यों पर अधिक ध्यान केंदरित करें बच्चों की तरफ से चली आ रही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस् स्थाओं में आज आपकी विसेश रूची रहेगी इसकी वज़य से आप सम्मानित भी होंगे विध्यारतियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रखें उनका आशिरवाद वे शय आत्मक उर्जा का वास होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तो आज ज़ादा से ज़ादा विवादों से दूर रहने का आप प्रयातन करें सावधानी रखते हुए किसी भी कार्रे को करें अपने आप पर भरोसा करते हुए आर्थिक लेंदेन में सावधानी रखें। कभी कभी आपकी लापरभाई की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं। जिसकी वज़े से स्वभाव में भी एकरण ही गुस्सा वे चिर्चना पन रह सकता है। अपना आत्म विश्वास उर्जा बनाकर रखना जरूरी है। साते साथ विध्यार्तियों का भी ध्यान अपनी पढ़ाई पर केंद्रित नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती हैं। कोई पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस्तिद के साथ संबंद खराब होने की आशंका भी आज लग रही है। दोस्तों अपने संबान की देखवाल आप श्वैम करें चोरी होने अत्वा खोनी की संभवना आज लग रही है। प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिस्तिदार अत्वा भाई के साथ कोई कहा सुन होने की भी आज आसंका है। थोड़ा साथ साथ कोई भी उपलब्दी आज मिलने पर तुरंत ही उस कार्य को करें जादा सोच विचार करने से समय हाथ से निकल सकता है। साथ ही किसी अंजान व्यक्ति की बातों में आकर आज आप अपना नुकसान कर सकते हैं। थोड़ा कोनी भी हो सकती हैं। करूद की अपेक्षा सांती पूर्ण तरीके से मामला सुल जाएं। दोस्तों स्वयभाब में धहरें वे नर्मी बनाकर आप रखें। जल्दबाजी आपके और आपके परिवार के लिए नुकसान दायक साबित हो सकती हैं। जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता हैं। थोड़ा सावधान रहें। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं। दोस्तों आज प्रेम संबंदों को लेकर कुछ नया माहूल आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों साथी साथ आपके कारों में जीवन नाकर रखना अती आवशक हैं। दोस्तों वहायत जीवन आज शुक में रहे गा। प्रेम संबंदों को मर्याधित बनाकर रखना अती आवशक हैं। жизни साथ वेस्तता के बाभजूद कुछ समय परिवार वालों के साथ मनोरंजन वे आमोद प्रमोद में वयत्तित करें। इस कि आज आप नई योजनाएं बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेस कर सकते हैं जो भविस्य के लिए आप के लिए काफी लाबदायक रहेगा दोस्तों साथ साथ कार्य छेत्र में सहयोगियों और कर्मचारियों पर अधिक विश्वास ना करके सभी निर्ने हम आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वजह से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साथ साथ नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टार्गेट हांसिल हो सकता है जिसकी वजह से आपका बौस या उच्छ अधिकारी आपके लिए कुछ उपलब्दियां प्रदान कर सकते हैं जिसकी वजह से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा विध्यार्तियों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छ रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज स्वास्थ को लेकर आपके लि जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उर्जावान महसूस करेंगे दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक रोटी लें और इसके बाद आप इस एक रोटी को एक साफ बरतन में रखकर अपने सामने रख लें और इस रोटी के सामने आप बैठक सिसके बाद आप इसे एक रोटी को भगवान शनीदेव करते हुए काले कुत्ते को या फिर काली गाय को खिला दें भगवान शनीदेव आप से बहुत जल्द प्रसंन होकर आपकी सभी मनुकामना को पूर्ण करेंगी जो भी आपके जीवन में परिशाने चल लेगी हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रे बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शानिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैशनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद